Hello dear student, welcome to online class subject geography. हाँ तो बच्चों, हमारा एलेवेंथ क्लास में भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत का पांचवा चैप्टर शुरू होने वाला है, जिसका नाम है खनिज एवं सेल, रिसोर्सेज एंड rocks. पांचवा चैप्टर हमारा स्टार्ट होने वाला है। तो देखिए बच्चों, हम बात करते हैं आज खनिज एवं शैलों के बारे में बात करेंगे। पृथ्वी जो है वह विभिन्न तत्वों से बनी हुई है। पृथ्वी जो है हमारी वो विभिन्न तत्वों से बनी हुई है। इसकी बाहरी परत पर ये तत्व ठोस रूप में और आंतरिक परत में ये गर्म एवं पिघली हुई अवस्था में पाए जाते हैं। जितने भी जो तत्व हैं वो हमारी बाहर की जो परत है, पृथ्वी की बाहरी परत, उसमें ये तत्व ठोस रूप में मिलते हैं और आंतरिक परत में ये गर्म एवं पिघली हुई अवस्था में पाए जाते हैं। पृथ्वी के संपूर्ण प्रॉपर्टी का लगभग अट्ठानवे प्रतिशत भाग आठ तत्वों में आता है। कितने तत्वों में? आठ तत्वों में आता है, जैसे कि ऑक्सीजन है, सिलिकॉन है, एल्यूमिनियम है, लोहा, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम तथा मैग्नीशियम से बना है हमारी पृथ्वी का अट्ठानवे प्रतिशत भाग। सारणी पाँच पॉइंट एक दे रखी है ये, तथा शेष भाग जो है वो titanium, hydrogen, phosphorus, manganese, sulphur, carbon, nickel तथा अन्य पदार्थों से बना है। भूपर्पटी, पृथ्वी की भूपर्पटी के प्रमुख तत्व निम्न अनुसार हैं, ये सारणी में दी हुई हैं। इसमें हम देख सकते हैं कि देखिए बच्चों, पहला है ऑक्सीजन, जिसकी मात्रा है हमारी प्रॉपर्टी में, पृथ्वी के धरातल में छियालीस पॉइंट साठ प्रतिशत। दूसरा सिलिकॉन जो सत्ताईस पॉइंट बहत्तर प्रतिशत है। तीसरा एल्यूमिनियम जो आठ पॉइंट तेरह प्रतिशत, लोहा पाँच प्रतिशत, कैल्शियम तीन पॉइंट तिरसठ प्रतिशत। बच्चों यहाँ पृथ्वी के ऊपरी धरातल की बात हो रही है। ये जो ऊपरी धरातल है उस पर ये तत्व पाए जाते हैं। अगर संपूर्ण पृथ्वी की बात होती है तो सबसे ज़्यादा संपूर्ण पृथ्वी में लोहा जो है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ये ध्यान रखना। ये प्रॉपर्टी की बात हो रही है धरातल की। इसके बाद में सोडियम, सोडियम है दो पॉइंट तिरासी प्रतिशत, पोटेशियम दो पॉइंट उनसठ प्रतिशत, मैग्नीशियम दो पॉइंट नौ प्रतिशत और अन्य में आता है एक पॉइंट इकतालीस प्रतिशत। तो बच्चों इस तरीके से एक सारणी में ये आठ प्रकार के पदार्थ हैं जो पाए जाते हैं, उन्हीं से हमारी पृथ्वी का 98 प्रतिशत भाग बना हुआ है हमारी पृथ्वी के धरातल का। भूपर्पटी पर पाए जाने वाले तत्व प्राय अलग-अलग नहीं मिलते, बल्कि ये सामान्य रूप से ये एक दूसरे तत्वों के साथ में मिलते हैं।
इस बॉक्स में देखते हैं बच्चों, इस प्रकार खनिज एक ऐसा प्राकृतिक कार्बनिक एवं अकार्बनिक तत्व है। खनिज के बारे में बताया गया है इस बॉक्स में। अकार्बनिक तत्व जिस, जिसमें एक क्रमबद्ध यानी क्रमबद्ध तरीके से क्रम के अनुसार परमाणविक यानी परमाणुओं के संरचना, निश्चित रासायनिक संगठन तथा भौतिक गुणधर्मों होते हैं। रासायनिक संगठन होता है, भौतिक गुणधर्म होते हैं। खनिज का निर्माण जो है वो दो या दो से अधिक तत्वों से मिलकर होता है, लेकिन कभी-कभी सल्फर, तांबा, चांदी, स्वर्ण, ग्रेफाइट जैसे एक तत्व खनिज भी पाए जाते हैं जिनमें एक ही तत्व होता है। तो हम इस तरीके से देख सकते हैं इसमें। तो ये दूसरे तत्वों के साथ मिलकर विभिन्न पदार्थों का निर्माण करते हैं। इन पदार्थों को खनिज नाम दिया गया है। यद्यपि स्थलमंडल का निर्माण करने वाले तत्वों की संख्या अत्यंत कम है, लेकिन आपस में उनका संयोजन विभिन्न तरीकों से होता है। संयोजन जो है वो विभिन्न तरीकों से होता है, जिससे खनिजों की अनेक किस्में बनती हैं। खनिज अनेक प्रकार की किस्में बनती हैं। भूपर भूपर्पटी यानी धरातल पर कम से कम 2000 प्रकार के खनिजों को पहचाना गया है और उनको नाम दिया गया है, लेकिन इनमें से सामान्यतः उपलब्ध लगभग सभी पदार्थ छह प्रमुख खनिज समूहों से संबंधित होते हैं। यही कहने का मतलब ज़्यादातर जो खनिज हैं वो निम्न जो छह दिए गए हैं आगे, उन प्रमुख खनिज समूहों से संबंधित होते हैं जिनको शैलों का निर्माण करने वाले प्रमुख खनिज माना गया है। पृथ्वी के आंतरिक भाग में पाए जाने वाला मैग्मा ही सभी खनिजों का मूल स्रोत होता है। पृथ्वी के आंतरिक भाग में जो मैग्मा है वो बाहर निकलता है, लावा बनता है, और लावा जब ऊपर जम जाता है तो उससे ही ये सभी प्रकार के खनिज निकलते हैं। इस मैग्मा के ठंडे होने पर खनिजों के क्रिस्टल बनने लगते हैं और इस प्रक्रिया में जैसे जैसे मैग्मा ठंडा होकर ठंडा ठोस सेल बनता है, खनिजों की क्रमबद्ध श्रृंखला का निर्माण होने लगता है। कोयला, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस जैसे खनिज कार्बनिक पदार्थ हैं तथा ये क्रम से ठोस, तरल और गैस रूप में पाए जाते हैं। प्रमुख खनिज, कुछ प्रमुख खनिज और उनकी विशेषताएँ दे रखी हैं बच्चों, उनसे पहले हम बात करेंगे थोड़ी सी बॉक्स में खनिजों की कुछ भौतिक विशेषताएँ दे रखी हैं। तो देखिए बच्चों, भौतिक विशेषताओं और स्वभाव के आधार पर कुछ प्रमुख खनिजों की संक्षिप्त जानकारियाँ दी गई है। तो खनिजों की यानी भौतिक विशेषताएँ जो बनावट होती है उसके आधार पर हम देख सकते हैं। सबसे पहली विशेषता यह है क्रिस्टल का बाहरी रूप, जो खनिज बना हुआ उसका रूप कैसा होता है, गोल है, कैसा है, घनाकार है, अष्टभुजाकार है, षड्भुजाकार है। तो अणुओं की जो खनिज जो है वो अणु परमाणुओं से मिलकर बनते हैं। तो अणुओं की जो आंतरिक व्यवस्था है जो एक दूसरे से जुड़े हुए उसके द्वारा तय होती है यह आकृति बाहरी रूप के घनाकार है, अष्टभुजाकार यानी आठ आठ भुजाओं वाला है या षट भुजाकार यानी छह भुजाओं वाला प्रिज्म आदि है। विदलन, विदलन का मतलब होता है बच्चों अणु और परमाणुओं का टूटना और टूट करके उसकी आकृति कैसी होती है। तो देखिए सापेक्षिक रूप से समतल सतह बनाने के लिए निश्चित दिशा में टूटने की प्रवृत्ति विदलन कहलाती है। समतल सतह बनाने के लिए अणुओं की आंतरिक व्यवस्था का परिणाम एक या कई दिशाओं में एक दूसरे से कोई भी कोण बनाकर टूट सकते हैं, ये विदलन होता है। तीसरा है विभंजन, टूटकर बिखरना। कि अणुओं की आंतरिक व्यवस्था इतनी जटिल होती है कि अणुओं का कोई भी तल नहीं होता, अणुओं का कोई तिल तल नहीं होता और क्रिस्टल विदलन तल के अनुसार नहीं बल्कि अनियमित रूप से टूटता है। जो क्रिस्टल है जिसकी वो बनावट है वह अनियमित यानी बिना नियम नियमित रूप से टूटता है। इसके बाद में अगली जो विशेषता हुआ है चमक, किसी भी खनिज की चमक। कि रंग के बिना किसी भी पदार्थ की चमक, प्रत्येक खनिज की अपनी एक चमक होती है, जैसे कि मेटलिक, रेशमी, ग्लासी आदि। प्रत्येक खनिज की एक चमक होती है जिसका नाम है मेटलिक, रेशमी, ग्लॉसी, कैसा है इस प्रकार का। उसके बाद में रंग आता है। कुछ खनिजों के रंग उन्हीं परमाणविक यानी परमाणु संरचनाओं से निर्धारित होते हैं, जैसे कि मेलाकाइट, एजुराइट, कैल्सोपाइराइट आदि। तथा कुछ खनिजों में अशुद्धियों के कारण रंग आते हैं। कैसे आते, क्या आते हैं? अशुद्धियों के कारण रंग आते हैं। उदाहरण के लिए अशुद्धियों के कारण क्वार्ट्ज का जो रंग है वो श्वेत यानी सफ़ेद, हरा, लाल या पीला हो सकता है। इसके बाद में अगली विशेषता है धारियाँ। देखी होंगी बहुत सारी खनिजों पर धारियाँ। किसी भी खनिज के पिसने के बाद बने पाउडर का रंग खनिज के रंग या रंग का या किसी अन्य रंग का हो सकता है। यानी देखने में खनिज कुछ अलग प्रकार का और उसको पीसने पर उसका रंग बदल जाता है, तो वो धारियों के कारण होता है। मेलाकाइट का रंग जो है वो हरा होता है और उस पर धारियाँ भी हरी होती हैं। फ्लोराइट का रंग बैंगनी या हरा होता है, जबकि इस पर श्वेत यानी सफ़ेद धारियाँ होती हैं। धारियाँ यानी लकीरें। अगली विशेषता है पारदर्शिता यानी आर पार दिखाई देना। पारदर्शी का मतलब होता है प्रकाश किरणें इस प्रकार आर पार जाती हैं कि वस्तु सीधी देखी जा सकती है।
जो पारदर्शी कहलाती है। पारभासी का मतलब होता है प्रकाश किरणें आर पार होती हैं, लेकिन उनके विस्तृत हो जाने के कारण वस्तु देखी नहीं जा सकती। पारभासी का मतलब यही होता है कि आर पार तो हो जाती हैं, लेकिन उनको देख नहीं सकते। जैसे कि एक केबिन में लगा हुआ कांच जो होता है, हम उससे अंदर से तो बाहर देख सकते हैं, लेकिन बाहर से अंदर का कोई भी कुछ भी दिखाई नहीं देता, वो पारभासी कहलाता है। अपारदर्शी प्रकाश किरणें तनिक भी आर पार नहीं होती हैं, जैसे कि दीवार वगैरह है, जिसमें होकर हम देख नहीं सकते। अगली विशेषता है संरचना। प्रत्येक क्रिस्टल की विशेष व्यवस्था महीन, मध्यम व खुरदरे पिसे हुए तंतुयुक्त पृथक करने योग्य अपसारी विकिरणकारी ऐसी संरचना होती है इन क्रिस्टलों की। उसके बाद में कठोरता। कठोरता देखिए, प्रत्येक खनिज की अपनी अपनी कठोरता होती है। सापेक्षिक प्रतिरोध का चिन्हित होना। दस गुने, दस चुने हुए खनिजों में से दस तक की श्रेणी की कठोरता मापना ये कठिन है। सो सॉरी, कठोरता मापना है, ये खनिज निम्न है। सबसे हल्की जो वस्तु होती है वो है टेल्क, कमज़ोर। उसके बाद जिप्सम, उसके बाद कैल्साइट, उसके बाद फिर फ्लोराइट, फिर एपेटाइट, फिर फेल्डस्पर, फिर क्वार्ट्ज, फिर टोपाज, फिर कार कोरंडम, फिर हीरा। यानी सबसे ज़्यादा कठोर है जो हीरा है। उदाहरण के लिए इस तुलना में नाखून 2.5 की कठोरता है तथा कांच या चाकू की नोक जो है वो 5.5 कठोरता वाली है, जबकि हीरा सबसे ज़्यादा कठोर होता है जिसका अंक 10 है। और लास्ट जो विशेषता वो है आपेक्षिक भार यानी वजन। दी गई वस्तु का भार तथा बराबर आयतन के पानी के भार का अनुपात। हवा व पानी में वस्तु का भार लेकर इन दोनों के अंतर में हवा में लिए गए भार से भाग दे देते हैं तो वो आपेक्षिक भार निकल के आता है। एक तो पानी में उसका वजन कितना है और हवा में कितना है, उन दोनों के अंतर से हवा के लिए जो भार होता है उससे भाग दे देते हैं, इससे इसका आपेक्षिक भार निकल आता है। तो ये तो थी बच्चों कुछ खनिजों की विशेषताएँ। अब हम बात करेंगे प्रमुख खनिज और उनकी विशेषताएँ। सबसे पहला खनिज है फेल्डस्पर। देखिए सिलिकॉन तथा ऑक्सीजन सभी फेल्डस्परों में उपस्थित होते हैं। फेल्डस्पर एक खनिज है जो कि मिश्रित रूप में पाया जाता है। सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, एल्यूमिनियम आदि तत्व भिन्न भिन्न फेल्डस्पर में शामिल होते हैं। पृथ्वी की पर्पटी का आधा भाग फेल्डस्पर से बना है। इसका रंग हल्का क्रीम से हल्का गुलाबी तक होता है। चीनी मिट्टी के बर्तन और कांच बनाने में इसका उपयोग होता है। दूसरा है क्वार्ट्ज।
ये रेत एवं ग्रेनाइट का प्रमुख घटक है। इसमें चमकीले चमकीले जो पाए जाते हैं वो क्वार्टज होता है। रेत और ग्रेनाइट इसका प्रमुख घटक है। इसमें सिलिका होता है। यह एक कठोर खनिज है तथा पानी में सर्वथा अघुलनशील यानी पानी में नहीं घुलता है। यह श्वेत यानी सफ़ेद या रंगहीन यानी जिसका कोई रंग नहीं होता, रंगहीन होता है तथा इसका उपयोग रेडियो एवं रडार, रडार का मतलब जो हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज़ों को उड़ाने में नॉर्थ ज्ञात करने के लिए रडार होता है, उत्तर दिशा दिखाने के लिए। तो रेडियो एवं रडार में होता है। ग्रेनाइट का ग्रेनाइट का यह एक महत्वपूर्ण घटक है। अगला खनिज है पायरोक्सिन। पायरोक्सिन देखिए बच्चों, कैल्शियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, आयरन तथा सिलिका इसमें शामिल है। पृथ्वी की भूपृष्ठ का 10 प्रतिशत हिस्सा पायरोक्सिन से बना है। सामान्यतः यह उल्कापिंड में पाया जाता है पायरोक्सिन। जो उल्कापिंड गिरते हैं उनका अध्ययन किया गया वैज्ञानिकों ने, तो उन्होंने बताया कि यहाँ पायरोक्सिन नाम का खनिज पाया जाता है। इसका रंग हरा और काला, हरा अथवा काला होता है। एम्फीबोल, एम्फीबोल देखिए बच्चों, एम्फीबोल के प्रमुख तत्व जो हैं वो एल्यूमिनियम, कैल्शियम, सिलिका, लोह और मैग्नीशियम हैं। इनसे पृथ्वी के भूपृष्ठ का सात प्रतिशत भाग निर्मित है हमारी पृथ्वी के भूपृष्ठ का, धरातल का। यह हरे एवं काले रंग का होता है तथा इसका उपयोग एस्बेस्टस के उद्योग में होता है। एस्बेस्टस जो होता है उसके उद्योग में होता है। हार्न ब्लेंड भी एम्फीबोल का एक प्रकार है। अगला खनिज आता है माइका। इसमें पोटेशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, लोह, सिलिका आदि निहित होते हैं। पृथ्वी की पर्पटी में इसका चार प्रतिशत अंश होता है। ये सामान्यतः आग्नेय एवं रूपांतरित शैलों में पाई जाती है माइका, और इसका उपयोग जो है वो विद्युत उपकरणों में इनका उपयोग होता है। इसके बाद अगला जो खनिज है वो है ओलिविन। मैग्नीशियम, लोह तथा सिलिका ओलिविन के प्रमुख तत्व होते हैं। इनका उपयोग आभूषणों में होता है। किसमें होता है? आभूषण जो गहने होते हैं। यह सामान्यतः हरे रंग के क्रिस्टल होते हैं जो प्राय बेसाल्टिक शैलों में पाए जाते हैं। इन प्रमुख खनिजों के अतिरिक्त शैलों में क्लोराइट है, कैल्साइट है, मैग्नेटाइट है, हेमेटाइट, बॉक्साइट तथा वेराइट जैसे अन्य खनिज भी कुछ मात्रा में उपस्थित होते हैं। अब आता है धात्विक खनिज। धात्विक खनिज ऐसे खनिज जिनमें धातु अंश पाया जाता है, इनमें धातु तत्व होते हैं तथा इनको तीन प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। सबसे पहले बहुमूल्य का धातु। बहुमूल्य धातु का मतलब होता है जिनका मूल्य का सबसे अधिक होता है, बहुमूल्य धातु कहलाते हैं। स्वर्ण यानी सोना, चांदी और प्लेटिनम, जिसे व्हाइट गोल्ड भी बोलते हैं, प्लेटिनम आदि है।
अलोह धातु धात्विक खनिज का दूसरा प्रकार है अलो, लोह धातु, सॉरी, लोह धातु यानी वे धात्विक खनिज जिनमें लोहांश पाया जाता है, जो लोह एवं स्टील के निर्माण के लिए लोहे में मिलाई जाने वाली अन्य धातुएँ इसमें आती हैं। अलोहिक धातु जिसमें तांबा, सीसा, जिंक, टिन, एल्युमिनियम आदि धातु शामिल होते हैं, इनमें लोह अंश नहीं पाया जाता। अगला आता है अधात्विक खनिज। अधात्विक खनिज इनमें धातु के अंश उपस्थित नहीं होते। गंधक, फास्फेट तथा नाइट्रेट जो है अधात्विक खनिज हैं। सीमेंट अधात्विक खनिजों का ही मिश्रण होता है। तो ये तो हो गए बच्चों खनिज। अब हम बात करेंगे शैल। शैल यानी चट्टान, रॉक्स। पृथ्वी की प्रॉपर्टी शैलों से बनी है, ये हमको पता है। धरातल जो है शैलों से बना है। शैल का निर्माण जो है वो एक या एक से अधिक खनिजों के मिलकर, खनिजों से मिलकर होता है। शैल कठोर या नरम या विभिन्न रंगों की हो सकती है, जैसे कि ग्रेनाइट है वो कठोर है और सेल खड़ी जो है वो नरम है। ग्रेवो काला और क्वार्ट्जाइट दूधिया श्वेत हो सकता है। शैलों में खनिज घटकों का कोई निश्चित संगठन नहीं होता। खनिजों के जो घटक होते हैं उनका कोई निश्चित संगठन नहीं होता कि शैलों में इतने खनिज ही पाए जाते हैं। शैलों में ज़्यादा भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं। शैलों में सामान्यतः पाए जाने वाले खनिज पदार्थ फेल्डस्पर और क्वार्ट्ज ही हैं। शैलों एवं स्थलाकृतियों तथा शैलों एवं मृदा में निकट संबंध होने के कारण भूगोल शास्त्री को शैलों का मौलिक ज्ञान होना आवश्यक होता है। शैलों के विभिन्न प्रकार हैं। अब बॉक्स में देखिए बच्चों, पेट्रोलॉजी जो है, पेट्रोलॉजी क्वेश्चन आता है कि पेट्रोलॉजी क्या है। तो पेट्रोलॉजी जो है वो शैलों का विज्ञान है। किसका? रॉक्स यानी चट्टानों का विज्ञान है। जो एक पेट्रोशास्त्री शैलों को ज्ञान करने वाला शैलों के विभिन्न स्वरूपों का अध्ययन करता है, जैसे कि खनिज की बनावट, संरचना, गठन, स्रोत, प्राप्ति स्थान, परिवर्तन और दूसरी शैलों के साथ संबंध आदि का अध्ययन एक पेट्रोशास्त्री यानी शैलों को ज्ञाता करता है। तो ये शैलों के विभिन्न प्रकार हैं, आगे देखते हैं, जिनको उनकी निर्माण पद्धति के आधार पर तीन समूहों में विभाजित किया जाता गया है, बांटा गया है। आग्नेय शैल जो कि मैग्मा तथा लावा से घनीभूत यानी बनी होती है। अवसादी शैल जो कि वायुजन्य प्रक्रियाओं के द्वारा शैलों के अंशों के निक्षेपण का परिणाम है, तथा कायांतरित शैल उपस्थित शैलों में पुनः क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया से निर्मित है। कायांतरित यानी रूप परिवर्तन वाली शैल। अब सबसे पहले आती है आग्नेय शैल। देखिए, क्योंकि आग्नेय शैलों का निर्माण पृथ्वी के आंतरिक भाग के मैग्मा एवं लावा से होता है, अतः इनको प्राथमिक शैलें भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राथमिक शैलें। मैग्मा की ठंडे होकर घनीभूत हो जाने पर आग्नेय शैलों का निर्माण होता है। जब पृथ्वी के अंदर से मैग्मा यानी लावा बाहर निकलता है और बाहर निकल करके धरातल पर जमता है तो वो ठंडा हो जाता है। ठंडा होने से ही आग्नेय शैलों का निर्माण होता है। इन्हें प्राथमिक शैलें इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये पृथ्वी पर सबसे पहले इन्हीं का निर्माण हुआ था। इग्निस, आग्नेय को इंग्लिश बोल, इग्निस बोलते हैं, इग्नियस। लैटिन भाषा के इग्निस शब्द से बना है जिसका अर्थ है अग्नि। क्या होता है अग्नि यानी आग। मैग्मा के विषय में तो आप पहले से ही जानते हैं। जब अपनी ऊपरगामी गति से मैग्मा ठंडा होकर ठोस बन जाता है तो यह आग्नेय शैल कहलाता है। ठंडा तथा ठोस बनने की यह प्रक्रिया पृथ्वी की भूपट्टी या पृथ्वी की सतह पर हो सकती है। ठंडा होने की जो प्रक्रिया है मैग्मा के, वो हो सकती है। आग्नेय शैलों का वर्गीकरण इनकी बनावट के आधार पर किया गया है। इसकी बनावट इसके कणों के आकार एवं व्यवस्था अथवा पदार्थ की भौतिक अवस्था पर निर्भर करती है। यदि पिघले हुए पदार्थ धीरे धीरे गहराई तक ठंडे होते हैं, जो मैग्मा यानी लावा के जो पदार्थ हैं वो धीरे धीरे गहराई तक ठंडे होते हैं तो खनिज के कण पर्याप्त बड़े हो सकते हैं। खनिजों के कण कैसे हो सकते हैं? बड़े हो सकते हैं। और सतह पर हुई आकस्मिक यानी अचानक शीतलता नहीं ठंडा, मैग्मा का अचानक से ठंडा होने के कारण छोटे एवं चिकने कण बनते हैं खनिजों के। शीतलता की मध्यम परिस्थितियाँ होने पर आग्नेय शैलों को बनाने वाले कण मध्यम आकार के हो सकते हैं। तो ग्रेनाइट है, ग्रेबो है, पैगमेटाइट है, बेसाल्ट ज्वालामुखी है, ब्रेशिया तथा टफ आग्नेय शैलों के कुछ उदाहरण हैं। तो बच्चों आज के लिए इतना ही है, बाकी का कल पढ़ेंगे हम अवसादी शैल। आज के लिए धन्यवाद।